जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AV AnkitStudy में। दोस्तों, मैं अंकित आज आपको बताऊंगा कि आप भिन्नों को किस तरीके से जोड़ सकते हैं, यानी कि भिन्नों को जोड़ करने की ऐसी ट्रिक लेकर आया हूं जो ट्रिक आपने कभी नहीं देखी होगी। तो इस टर-, इस ट्रिक को करने का मतलब क्या है कि आप कम समय में किसी भी क्वेश्चन को कैसे हल कर सकते हैं। ठीक है, इस ट्रिक का आपको पूरा पूरा फ़ायदा उठाना है जब इस प्रकार के क्वेश्चन दिए हों, यानी कि दो भिन्नों को आपस में जोड़ना हो तो इस ट्रिक का आप यूज कर सकते हैं, यानी कि इस ट्रिक का उपयोग इन दो संख्याओं को जोड़ने के लिए ही किया जाता है। ठीक है, जैसा कि आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कि बारह बटे चौबीस प्लस तेरह बटे बारह, यानी कि इसको हम ट्रिक से कैसे करेंगे, तो इस ट्रिक को बिल्कुल लास्ट तक वीडियो जरूर देखें क्योंकि ये ट्रिक बहुत ही आसान है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यह जो बटे वाली संख्या के दोनों हर देखेंगे। हर क्या होते हैं, ऊपर होता है अंश और नीचे क्या होता है हर। ठीक है, इसका भी क्या है अंश है और यह क्या है हर है। ठीक है, तो मैं क्या कहूँगा कि इस हर का और इस हर का आपस में सबसे पहले तो गुणा कर दूंगा, यानी कि 24 और 12 का मैं गुणा करूँगा। 24 गुणा 12, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, चार और दो आठ, आठ दो, यानी कि इसका और इसका गुणा करने पर हमें प्राप्त हो गया 288। सो मैंने एक लाइन खींची और उसको लिख दिया नीचे 288। अब क्या करेंगे, इस 12 का गुणा इस 12 में कर देंगे। 12 का 12 में गुणा करेंगे हमें 144 प्राप्त होगा। अब क्या करेंगे, इस 24 का गुणा हम 13 में कर देंगे। करें 24 का गुणा 13 में, 24 का गुणा 13 में 12, तीन दूनी छः और एक सात, फिर चार और दो, दो ग्यारह और तीन, यानी कि 24 का गुणा 13 में करने पर हमें क्या हुआ, 312 प्राप्त हुआ। तो इस धन लगा है तो मैंने धन लगा दिया और 24 का गुणा मैंने 13 में किया तो 312 आ गया। अब क्या करूँगा मैं, इस 144 को इस 312 में जोड़ दूंगा, यानी कि प्लस कर दूंगा। तो हम प्लस करते हैं 144 और 312, 4 और 2 6, 4 और 1 5, 3 और 1 4। इसको और इसको जोड़ने पर हमें 456 संख्या प्राप्त हुई।
और बटे में क्या लिखा है, दो सौ अट्ठासी, तो मैंने दो सौ अट्ठासी लिख दिया। यह क्या होगी हमारी ट्रिक। कैसी लगी ट्रिक? बहुत ही आसान ट्रिक है। सबसे पहले मैंने क्या किया, एक बार आप फिर से देखें, जब भी दो भिन्न दी हुई हों और उसका आपको क्या करना है, प्लस करना है, यानी कि जोड़ करना है। ऐसी किसी भी दो भिन्नों का जोड़ करने के लिए हम इस ट्रिक का उपयोग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले आपको क्या करना है, इस दोनों संख्याओं के हर को देखना है और आपस में क्या करना है, गुणा कर देना है। ठीक है, यानी कि मैंने चौबीस और बारह का आपस में क्या कर दिया, गुणा कर दिया। मैंने एक गुणा का चिन्ह भी बना दिया है, यानी कि गुणा यानी मल्टीप्लाई कर देना। तो मैंने चौबीस और बारह का गुणा किया तो हमें दो सौ अट्ठासी प्राप्त हो गया। अब क्या किया मैंने, इस अंश का इस हर में गुणा कर दिया और इस हर का इस अंश में गुणा कर दिया। तो इस अंश का इस हर में गुणा यानी कि बारह का बारह में गुणा किया तो एक सौ चवालीस प्राप्त हो गया, और इस चौबीस का इस अंश में गुणा कर दिया यानी कि चौबीस का तेरह में गुणा कर दिया तो तीन सौ बारह प्राप्त हुआ। अब मैंने क्या किया, इस एक सौ चवालीस और तीन सौ बारह को जोड़ दिया तो चार सौ छप्पन प्राप्त हो गया और बटे कितने हैं, दो सौ अट्ठासी। तो इस तरीके से क्या है, अपन किसी भी दो भिन्नों को आपस में जोड़कर इस ट्रिक से हम हल कर सकते हैं। ठीक है, जैसे हम एक और क्वेश्चन देखें अगर, जैसे कि अब दूसरा क्वेश्चन दिया है, क्या दिया हुआ है कि चौदह बटे तेरह प्लस पंद्रह बटे बारह को हल कीजिए। तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या करना है, ट्रिक का यूज करना है। ट्रिक किस प्रकार लगेगी, इस जो हर है तेरह और बारह का आपस में हम क्या कर देंगे, सबसे पहले गुणा कर देंगे। तेरह और बारह को गुणा करेंगे, तेरह गुणा बारह, दो तीन छः और दो एकम दो, और एक का तीन में तीन और एक का एक में एक, छः पाँच और एक, एक सौ छप्पन प्राप्त हो गया। मैंने तेरह और बारह का क्या कर दिया गुणा, तो एक सौ छप्पन हमें प्राप्त हो गया। अब क्या करूँगा मैं, इस चौदह का इस बारह में गुणा कर दूंगा, चौदह और बारह का क्या कर दूंगा गुणा, चौदह गुणा बारह, इस चौदह और बारह का गुणा करेंगे तो क्या होगा, दो चौके आठ, दो एकम दो और चार और एक, एक सौ अड़सठ। तो एक सौ अड़सठ मैंने यहाँ पर लिख दिया, धन लगा तो धन लगा दिया। अब क्या करेंगे, तेरह का और पंद्रह का गुणा कर देंगे, तेरह और पंद्रह का गुणा करेंगे, तेरह और पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह और पाँच एकम पाँच और एक छः और एक का तीन में तीन और एक का एकम एक, तो पाँच नौ एक, यानी कि एक सौ पंचानवे हमें संख्या प्राप्त हुई। अब क्या करेंगे, मैं एक सौ अड़सठ और एक सौ पंचानवे को जोड़ दूंगा, तो एक सौ अड़सठ और एक सौ पंचानवे को जोड़े, आठ और पाँच कितने हो जाएंगे, तेरह के तीन हासिल एक, नौ और छः कितने हो जाएंगे पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, और हासिल फिर एक, दो और एक तीन, यानी कि इसको और इसको जोड़ने पर हमें तीन सौ तिरसठ संख्या प्राप्त होगी और बटे में क्या है एक सौ छप्पन है। ठीक है, अब हम इसको तीन से काट भी सकते हो, नहीं काटना आपको अगर तो जो का तो लिखे रहने दे, यही क्या होगा हमारा आंसर होगा। ठीक है, लेकिन आप इसको सरल जरूर कर लीजिएगा क्योंकि इतनी बड़ी संख्या लगेगी तो मज़ा नहीं आएगा, इसको सरल जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस यह ट्रिक आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe ना किया हो तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करें। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद।